हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप बहुत ही अच्छी होंगी। तो आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं AIIMS BSc PARAMEDICAL DELHI की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। काफ़ी स्टूडेंट्स का मैसेज आ रहा था कि भैया दिल्ली की कट ऑफ कितनी जाएगी, कितने स्कोर हमको 90 में से करना होगा जिससे कि हमें एम्स दिल्ली की इंस्टीट्यूट है वो हमें अलॉट हो जाए। तो चलिए आज की इस वीडियो में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं कि सबसे पहले आपको क्वालिफिकेशन स्कोर कितना करना होगा, साथ ही साथ वहाँ पे कितना टोटल सीट मैट्रिक्स है, और उसके साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे कि आपको 90 में से कितना स्कोर करना होगा जिससे कि आपको एम्स दिल्ली की इंस्टीट्यूट अलॉट हो जाए। चलिए यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कंटेंट की बात करें तो all about paramedical course. Paramedical course में यदि आप देना चाहते हो तो आप यदि बायोलॉजी से हो तो आपके कितने क्वेश्चंस आएंगे, यदि आप मैथ से हैं तो आपके कितने क्वेश्चंस आएंगे, और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो वो आपको कितने आने वाले हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि नेगेटिव मार्किंग आपकी क्या रहेगी, और उसके साथ ही साथ हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपके प्रत्येक क्वेश्चंस कितने मार्क्स के होंगे। सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। उसके साथ ही साथ पैरामेडिकल कोर्स एम्स में कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में हमने पहले भी डिस्कस किया था। यदि वो आपने नहीं देखा है तो वो वीडियोस की लिंक आपको, अ, मिल जाएगी हमारे चैनल पे, वो आप जाके देख सकते हो। टोटल सीट मैट्रिक्स कितना है, मतलब एम्स दिल्ली में कितना सीट है जिस पे आप एडमिशन लेने वाले हो, और साथ ही साथ कट ऑफ कितना जाएगा, कितना स्कोर आपको करना होगा जिससे कि इस साल 2024 में आपको सीट अलॉटमेंट हो जाए। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे आपके एग्जाम डेट के बारे में। तो एग्जाम डेट की हम बात करें तो आपका एग्जाम है वो उसकी, अ, डेट है वो रिलीज कर दी गई है, और उसकी एग्जाम की जो डेट है वो छः सात दो हज़ार चौबीस, ठीक है, मतलब जुलाई मंथ में आपका एग्जाम होने वाला है। छः जुलाई को आपका एग्जाम होगा, जो कि आपका ऑनलाइन, अ, जो है सी बी टी फॉर्म में होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है, ठीक है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। उसके बाद में हम बात करें कितने क्वेश्चंस आएंगे, तो इसमें दोनों स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बोथ गर्ल्स एंड बॉयज़, ठीक है, बोथ गर्ल्स एंड बॉयज़ इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। और जिनका मान लो जैसे नर्सिंग में होता है कि ओनली गर्ल्स कैंडिडेट पार्टिसिपेट करती थी, बट पैरामेडिकल में ऐसा नहीं होता है। पैरामेडिकल में गर्ल्स भी आप जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकती हैं एंड बॉयज़ भी इसको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पे बायो या मैथ, मान लो कि आपकी बायोलॉजी है तो भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, और यदि आपकी मैथ है तो भी आप इस एग्जाम को दे सकते हो। इसके बाद में हम यहाँ पे बात करें बायोलॉजी मैथ से 30 क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री से 30 क्वेश्चन आएंगे और फिजिक्स से 30 क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 90 क्वेश्चंस रहेंगे जो आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। ओके, नेक्स्ट हम उसकी बात करें पैरामेडिकल कोर्स में टोटल क्वेश्चंस 90 क्वेश्चंस आते हैं। उसके साथ ही साथ आपका टोटल मार्क्स है, प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का रहेगा। तो इस तरह से आपका टोटल जो मार्क्स हो गया 90 नंबर का क्वेश्चंस आएंगे और 90 ही मिनट आपको टाइम ड्यूरेशन की बात करें, एग्जाम की टाइम ड्यूरेशन की बात करें तो यहाँ पे आपका एग्जाम नब्बे मिनट आपको दिया जाएगा, मतलब प्रत्येक क्वेश्चन को सोल्व करने का आपको मिनिमम एक मिनट आपको मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग आपको वन बाई थ्री रहेगा, मतलब एक क्वेश्चन सही करोगे तो आपका एक नंबर मिलेगा, और यदि आप लगातार तीन क्वेश्चन गलत करते हो या तीन क्वेश्चन आपके गलत होते हैं तो आपका एक नंबर माइनस हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जब भी आप प्रैक्टिस करते हो, जब भी आप अपना स्टडी करते हो, तो टोटल कितने टाइम में आप पेपर कंप्लीट करते हो, नाइन्टी क्वेश्चन कितने मिनट में आप सोल्व करते हो, और साथ ही साथ कितना समय आपको कौन से सब्जेक्ट को सोल्व करने में लग रहा है, क्योंकि प्रत्येक सब्जेक्ट में आपका इक्वल क्वेश्चंस आएंगे जो आपकी थर्टी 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 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पे इसी साथ हमारे चैनल पे टेस्ट सीरीज जो है कब से एक तारीख से स्टार्ट हो गया था, एक जनवरी 2024 से स्टार्ट हो गया था। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया। यदि आप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें अभी तक आपका thirty two thirty two test complete हो चुका है। 180 टेस्ट की ये श्रृंखला चलने वाली है जो आपका स्टार्ट हुई थी एक जनवरी 2024 से और उसका एंड होगा आपकी एग्जाम डेट तक। अब काफ़ी स्टूडेंट्स मैसेज करते हैं कि भैया ज्वाइन कैसे हो, तो इसके लिए आप हमारे व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, यहाँ से आप व्हाट्सअप नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ऐप का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, उसे गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको कोड दिए जाएंगे, क्लास कोड दिए जाएंगे, जिसमें आपका दस हज़ार प्लस क्वेश्चन क्या क्या मिलने वाला है, एक सौ अस्सी फुल सिलेबस टेस्ट मिलेंगे, दस हज़ार chapter wise question with answer with solution आपको मिलने वाला है, फ्री श्योर क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, शॉर्ट्स नोट्स मिल जाएगा, क्विक रिवीजन बुक मिल जाएगा। और ये सभी का चार्ज अभी four hundred four ninety nine ही है आपका। जैसे एप्लीकेशन फॉर्म आएगा तो इसकी जो रेट है, इसका जो सब्सक्रिप्शन का जो चार्ज है वो वन थाउजेंड हो जाएगा। तो यदि उससे पहले आप लेना चाहते हो तो इसके लिए आप इसको व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गया। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे, यदि आपको हमारी टीम से बात करना हो, डिस्कस करना हो रिगार्डिंग आपको एम टेस्ट सीरीज के, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ओके। तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए आगे बात करेंगे हम क्वालिफिकेशन स्कोर का, मिनिमम आपको कितना स्कोर करना होगा। सबसे पहले जब भी आपका काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है, ये वीडियो हम चार मंथ पहले आपको दे रहे हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बहुत है, ठीक है। यदि आप चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। क्वालिफिकेशन स्कोर क्या होता है, यदि आप इस स्कोर से नीचे स्कोर करते हो, यहाँ पे सबसे पहले मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है, एम्स के द्वारा मेरिट लिस्ट आता है। यदि आप इससे कम स्कोर करते हो तो आपका मेरिट लिस्ट में ही नहीं, नाम नहीं आता है। मतलब इससे यदि आप कम स्कोर करोगे तो आप काउंसलिंग प्रोसेस में, आप एडमिशन प्रोसेस में अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो चलिए, तो यहाँ पे इतना क्वार्टाइल से, यहाँ पे परसेंटेज नहीं है, परसेंटाइल है, ठीक है। परसेंटाइल में आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। अब यहाँ पे हम काफ़ी स्टूडेंट्स को डाउट आता है कि परसेंटाइल भैया क्या होता है। देखिए, जैसे कि आपका 90 का स्कोर का पेपर होगा तो इसमें से जो टॉपर रहेगा, मान लीजिए आपका टॉपर है वो 80 नंबर पे है, तो 80 नंबर को ही 100 परसेंटाइल मान लिया जाएगा और इससे नीचे जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उनका इस तरह से परसेंटाइल निर्धारित होता है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ चुका है कि 90 में से आपको 50, मतलब आप मिनिमम भी 45 से 50 स्कोर यदि इस पे करोगे तो आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा। EWS की हम बात करें तो EWS के जिसके पास वैलिड डेट का सर्टिफिकेट होता है उसको काफ़ी बेनिफिट होता है। तो यदि यहाँ पे पचास पचास परसेंटाइल आप उसके अबाव या फिर स्कोर करोगे तो आपका EWS से आपका काउंसलिंग प्रोसेस हो जाएगा। इसके बाद OBC NCL की बात करें तो OBC NCL में 45, उसके बाद SC में बात करें तो SC में आपका 40 परसेंटाइल और वहीं हम बात करें ST का तो ST में आपका 40 परसेंटाइल आपको चाहिए होगा। परसेंटाइल की परिभाषा हम समझा चुके हैं कि कैसे परसेंटाइल आपका निकाला जाएगा। जो आपका टॉपर होगा, जिसने जितना स्कोर किया है उसको 100% मान के बाद जितने भी नीचे के स्टूडेंट्स हैं उनको इस तरह से परसेंटाइल मिलेगा। अब यहाँ पे हम बात करेंगे परसेंटाइल मतलब आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो उसके बाद आपका कट ऑफ निर्धारित होता है। मतलब अब इन स्टूडेंट्स को मान लीजिए कि 4000 स्टूडेंट्स का लिस्ट में आया तो इन सभी को सीट नहीं मिलेगा। इसमें से जो मेरिट जिनके अच्छा स्कोर किया है, जिसने अच्छे मार्क्स किए हैं तो उनको सीट अलॉटमेंट होने वाली है। तो चलिए एक बार हम बात करेंगे general, EWS, OBC, SC and ST चारों कैटेगरी वाइज को हम बात करेंगे कितना स्कोर आपको मिनिमम करना होगा जिससे कि आपको एम्स दिल्ली की इंस्टीट्यूट, यहाँ पे सिर्फ एक ही इंस्टीट्यूट की बात करें, एम्स दिल्ली की इंस्टीट्यूट में यदि आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो मिनिमम आपको कितना स्कोर करना होगा तो जिससे कि आपको एम्स दिल्ली के किसी भी जितने भी कोर्स एम्स दिल्ली करवाती है, इस पर पहले पहले वीडियो बना दिया है कि एम्स कितने कोर्सेज करवाती है। तो मान लीजिए कि एम्स ने चार कोर्सेज करवाती है तो उसमें उसमें आपको एडमिशन लेने के लिए मिनिमम आपको कितना स्कोर करना होगा उसकी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जनरल यू आर की बात करें तो यहाँ पे 75 से 80 स्कोर यदि आप करोगे तो यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट होगा। उसके बाद EWS में हम बात करें तो EWS में आपको 70 से 75 और OBC NCL की बात करें तो सिक्स सेवेंटी टू से 76 और SC की बात करें तो यदि आपका स्कोर 90 में से 65 से 70 तक यदि आप स्कोर करोगे तो यहाँ पे आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगा। वहीं ST की बात करें तो 60 से पैंसठ के बीच यदि आप स्कोर करोगे तो एम्स दिल्ली का इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट हो जाएगा। 90 में से आपको इतना स्कोर मिनिमम करना होगा। तो चलिए आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छा वीडियो लगा होगा। यदि आप चैनल पे पहली बार है, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सीट मैट्रिक्स आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दिया जाएगा। और यदि आप हमारे टेस्ट सीरीज ज्वाइन होना चाहते हो जिसमें से आपका 180 टेस्ट करवाए जाएंगे, जो 32 चैनल लगभग 32 पेपर आपका लगभग कंप्लीट हो चुका है। और यदि आप अभी तक नहीं जुड़े हो तो इस नंबर पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो, वहाँ से आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। प्ले लिस्ट प्ले स्टोर से वो ऐप डाउनलोड करना है और उसके बाद पेमेंट प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपको सभी क्लासेस की क्लास कोड दे दिया जाएगा, जिसमें से आपको यहाँ पे दस हज़ार प्लस क्वेश्चन, एक सौ अस्सी फुल सिलेबस टेस्ट मिलेंगे, सोर्स नोट्स, क्विक रिविजन बुक्स, सारी चीज़ें आपको मिलने वाली है जो आपके स्कोर इंक्रीज करने में काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।